आज होगा अहमदाबाद में क्रिकेट का इतिहास बदल। एक तरफ होगा शाहीन शाह अफरीदी के इन स्विंग यार्कर, तो दूसरी तरफ हारिस रऊफ का होगा बाउंसर। आज क्रिकेट का एक बहुत बड़ा टाकरा होने जा रहा है इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान। और एक साइड खेलेगा virat kohli और रोहित शर्मा और दूसरी तरफ खेलेंगे babar azam, अब्दुल्ला शफीक और रिजवान, दिखाएंगे अपनी बैटिंग का जलवा। तो आज हम बात करते हैं क्रिकेट का। तो देखिए, पहले आज जो पाकिस्तान क्रिकेट टीम का जो सिक्योरिटी है ना, उसको डबल किया गया है। पहले 200 थी, अब पाकिस्तान क्रिकेट टीम के 400 पुलिस यानी पाकिस्तान क्रिकेट टीम के साथ रहेंगे। इस चैनल पर जो खबरें मैं दे रहा हूं आप लोगों को बता रहा हूं, ये किसी और चैनल में आप लोगों को नहीं मिलेंगे। और आज 400 पुलिस, एक शिफ्ट में 200, दूसरी शिफ्ट में 200 पुलिस पाकिस्तान टीम के साथ रहेगी। और आज का जो मैच है ये किसी फाइनल से कम नहीं होगा। ये मैच हर कोई देखेगा और इस मैच में रिकॉर्ड ब्रेक होंगे व्यूअरशिप के। हर कोई बोलेगा, हर कोई आएगा सोशल मीडिया को, उनको मिलेंगे व्यूज़। तो प्लीज़ आज करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब। और आज मेरे अंदर थोड़ी सी एक्टिंग घुस गई है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और हम आते हैं न्यूज़ की तरफ। देखिए, पाकिस्तान क्रिकेट टीम का आज बहुत बड़ा, यानी कि आप ये कह सकते हैं कि एक फाइनल जैसा मैच होने जा रहा है पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान। और ये मैच होगा आज अहमदाबाद में। और इस मैच से पहले, इस मैच से कबल एक बहुत बड़ा सेरेमनी होगा जो कि इंडिया के सिंगर्स वहाँ पे सिंगिंग करेंगे और पाकिस्तान को welcome करने के लिए ये एक सेरेमनी रखा गया है। पाकिस्तान क्रिकेट टीम इतने अरसे बाद गई है, तो ये एक बहुत बड़ी सेरेमनी रखा गया है अहमदाबाद में। एक लाख बत्तीस हज़ार, एक लाख बत्तीस हज़ार, एक दफ़ा फिर सुना, एक लाख बत्तीस हज़ार लोग इंडिया पाकिस्तान का मैच देखने के लिए सिर्फ और सिर्फ स्टेडियम में आएंगे और वो लोग सिर्फ और सिर्फ इंडिया टीम को सपोर्ट करेंगे। और दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान और ये इंडिया का ये जो मैच है ना, ये किसी फाइनल से कम नहीं है। इसमें हर कोई लोग, हर किसी को पसंद है ये मैच, हर कोई देखना चाहेंगे। वाटसन का कल एक स्टेटमेंट आया था, उसने कहा था कि जहाँ तक मुझे लग रहा है कि एक साइड से मोहम्मद रिजवान और babar azam और अब्दुल्ला शफीक फॉर्म में लग रहे हैं और आज babar azam स्कोर करेगा, उसका यही कहना। दूसरी तरफ देखा जाए तो उसने तारीफ़ रोहित शर्मा की भी की, virat kohli की भी की और के एल राहुल की भी की। और एक लाख बत्तीस हज़ार जब क्राउड आएगा वो अपनी टीम को सपोर्ट करेगा और हर तरफ से रोहित शर्मा की आवाज़ें आएंगे और पाकिस्तान का जो क्रिकेट टीम है और पाकिस्तान के जो प्लेयर्स है babar azam के सरबराही में मैदान में उतरेंगे और एक फ्लैग होगा, एक झंडा होगा babar azam के हाथ में और उस झंडे के नीचे सारे प्लेयर्स हमारे होंगे और यही हमारी सपोर्ट होगी। और कोई तो मुझे नहीं लग रहा कि उधर पाकिस्तान क्रिकेट टीम को सपोर्ट करेंगे। और दिल से तो हर कोई अपनी कंट्री को सपोर्ट करेगा और हर कोई आएगा अपना अपनी देश को सपोर्ट करने के लिए भारत में। और देखें, पाकिस्तान और इंडिया का आज तक जितने मुकाबले हुए ना, मैं आप लोगों को थोड़ी सी बता दूं ना, Pakistan versus India head to head in ODIs, यानी कि वनडे इंटरनेशनल पाकिस्तान का आ, अभी तक मैचेस खेला गया है 134, यानी कि 134 मैचेस खेला गया है ओडीआई में और 73 पाकिस्तान जीता है, जबकि 56 मैचेस इंडिया जीता है। एशिया में 101 मैचेस हुए, 58 मैचेस पाकिस्तान जीता है, 39 मैचेस इंडिया जीता है पाकिस्तान से। इंडिया में 47 मैचेस हुए, उसमें 28 मैचेस पाकिस्तान जीता है और 19 मैचेस इंडिया जीता है। world cup में world cup में सात मैचेस हुए, सात मैचेस में से ओडीआई के सात मैचेस में पाकिस्तान जीरो जीता है, जबकि इंडिया सात के सात पूरे मैचेस जीता है। इंडिया के पास ये बरतरी हासिल है। ओवरऑल जो रिकॉर्ड देखा जाए पाकिस्तान का बहुत बेहतर है। world cup को देखा जाए तो उसमें इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान सात मैचेस खेले गए, वो इंडिया जीता है। आज एक बहुत बड़ा टाकरा होने जा रहा है पाकिस्तान और इंडिया का, और यह आठवां मैच होगा world cup ODI world cup का। इसमें पाकिस्तान इस रिकॉर्ड को तोड़ देगा इंशाअल्लाह ताला, इंडिया को इंडिया के सरजमीन में हराएगा और पाकिस्तान ये बरतरी और ये रिकॉर्ड तोड़कर अपना नाम करेगा और पाकिस्तान कहेगा कि babar azam के कैप्टनसी में अब हम कभी नहीं हारने वाले, हमने मूव ऑन किया है और हम शिकस्त दे के रहेंगे। इन तीन और मोर टीम्स टूर्नामेंट मैचेस, उसमें टोटल 68 मैचेस खेले गए, जिसमें 37 मैचेस पाकिस्तान जीता है, 29 मैचेस इंडिया जीता है। जितने भी टूर्नामेंट के फाइनल मैचेस हुए ना, टूर्नामेंट के फाइनल मैचेस आज तक पाकिस्तान और इंडिया जो फाइनल में उनका मुकाबला हुआ ना, उसमें ग्यारह मैचेस, ग्यारह फाइनल में इनका आपस में मुकाबला हुआ है। आठ पाकिस्तान जीता और तीन इंडिया जीता है। ये पाकिस्तान का ओवरऑल रिकॉर्ड है और पाकिस्तान और इंडिया का आज एक होगा एक बहुत बड़ा टाकरा यार। ऐसा लगा अभी तक मुझसे कोई यार मुझसे मतलब मैं आपको क्या बताऊं, कोई इंतज़ार ही नहीं हो रहा। मैं चाहता हूं कि जल्दी जल्दी डेट बच जाए और पाकिस्तान और इंडिया का टॉस हो, babar azam टॉस जीते और कहे कि हम पहले बॉलिंग करेंगे या हम पहले बैटिंग करेंगे। babar azam ये डिसीजन लेगा, फिर मुझे सुकून मिलेगा और अब्दुल्ला शफीक दिखाएगा अपनी हुनर बैटिंग का और दूसरी साइड दिखाएगा इमामुल हक अपनी हुनर। ये तो अब मानना पड़ेगा कि इंडिया की जो बॉलिंग लाइन है वो भी इस दफ़ा बहुत तगड़ी है। उन्होंने एशिया कप में श्रीलंका को जिस तरह हराया है, ऑस्ट्रेलिया को जिस तरह world cup में उन्होंने आ, उनकी तगड़ी बैटिंग लाइन को नाकाम बनाया है, उससे तो डरना होगा। लेकिन हमारे पास बैट्समैन की भी इस दफ़ा कोई कमी नहीं है। हमारे सारे जो प्लेयर्स हैं, हमारे सारे क्रिकेट लवर्स हैं, वो अब्दुल्ला शफीक, babar azam, मोहम्मद रिजवान और इफ्तिखार चाचा पे बहुत ज़्यादा उम्मीद रखते हैं। इंशाअल्लाह ताला ये चार बैट्समैन एक एक का चार हंड्रेड चार शतक इस मैच में लग जाए ना, हर एक बैट्समैन हंड्रेड बना के जाए, उफ क्या मज़ा आएगा, इतिहास बदल जाएगा इंडिया में। बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ मैं तो। तो देखिए इस वीडियो की आप वाइंड अप करते हैं और अगला मैच का इंतज़ार करते हैं। ये जो मैच होगा, मैच के बाद हम मुलाकात करते हैं। फिर अगर पाकिस्तान जीत गया तो हम मुलाकात करेंगे, अगर पाकिस्तान अल्लाह करे कि जीत ही जाए। और मैं आगे कुछ कह ही नहीं सकता, मेरे पास कोई अल्फाज ही नहीं है। ऐसा वाइट बॉल होगा और शाहीन शाह अफरीदी विकेट तोड़ देगा, हाय क्या मज़ा आएगा। तो उसके लिए इंशाअल्लाह ताला फाइनल, आज जो फाइनल मैच है, फाइनल इंडिया और पाकिस्तान का, इसके बाद हम मुलाकात करते हैं। यह हमारे लिए फ़ाइनल से कम नहीं है। इस फाइनल के बाद हम मुलाकात करते हैं। प्लीज़ अब मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, मेरे साथ जुड़े रहे। क्रिकेट के हर लेटेस्ट अपडेट इसी चैनल पर आप लोगों को मिलती रहेगी और मेरे साथ लाजमी साथ रहेगा। अल्लाह हाफिज़।